हालो फ्रेंड्स आप सबका स्वागत है हमारे चैनल फिलीश पूर्ड जी आज हम बनाएंगे सबका फेबरेट सूजी का हल्वा सूजी का हल्वा बनाने के लिए हमें चाहिए 100 ग्राम सूजी 100 ग्राम देशी घी 20 ग्राम बेशन 1500 ग्राम चिनी गानिश के लिए हमें चाहिए किश्मिश, बदा, कोकोनट, बग्ज और केसर तो चलिए अब बनाते हैं सूजी का हल्वा हम हमेशा खाना ट्रडिशनली बनाते हैं क्योंकि वुट फायर पर खाना बहुत ही स्वादिस्ट बनता है सबसे पहले हम बनाएंगे चाश्नी चाश्नी बनाने के लिए हम दो ग्लास पानी बुवाइल होने देंगे पानी बुवाइल हो चुका है अब हम इसमें डारेंगे 800 ग्राम चिनी अब एक टोरी में थोड़ा सा केसर लेकर उसे पानी में घोल कर चाश्नी में डालेंगे केसर से हलवे का टेस्ट और भी अच्छा हो जाएगा अब पानी को पाँच मिंट के लिए बॉाइल होने देंगे चाश्नी त्यार हो चुकी है अब हम बनाएंगे हलवा सबसे पहले 100 ग्राम घी कडाही में डालेंगे और उसे गरम होने देंगे घी घरम हो चुका है अब हम इसमें डालेंगे 100 ग्राम सूजी सूजी डालने के बाद अब हम इसमें डालेंगे 20 ग्राम बेसन अब इसे तब तक चलाएंगे जब तक ये डार्क ब्राम ना हो जाए तूजी ब्राउन हो जुकी है अब इसमें डालेंगे कटा हुआ नारियल, बदाम, किश्मिश फूट डालने के बाद हमने जो चाशनी बनाई थी वो इसमें डालेंगे टास्ट मीश में डालेंगे मगज हलवे को तब तक चलाएंगे जब तक ये गी ना छोड़ दे इस बाद का द्यान रखें हलवे को लगतर चलाते रहें तांकि बोच जले ना हो अच्छिकुकुकद अच्छिक का हलवा खाने के लिए त्यार है। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियो को जादा से जादा लाइक और शियर करें आप भी जे रेस्पी घर पर ट्वाई करें और हमें कमेंट करकर बताएं आपको ये रेस्पी कैसी लगी मिलती हैं हमारी नेक्स वीडियो में एक नई रेस्पी के साथ हेल्दी खाएं हेल्दी रहें अपना और अपने परवार का ध्यान रखें ठैंक्स पॉर वोचिंग